तेस दिसंबर का दिन बेहत खास होने वाला है भला हो भी क्यों ना आयोध्या को इतनी बड़ी सौगा जो मिल रही है इसी खास दिन को यादगार बनाने के लिए कारिक्रम के भव्यता को दर्शाने के दिये तैयारिया शिरू कर दी गई है 22 जैनवरी 2024 को राम मंदिर प्रान प्रदिश्टा का कारिक्रम होना है इससे पहले पीएम मोधी आयोध्या के लोगों को बड़ी सौगा देने जा रहे है पीएम मोधी 30 दिसंबर को आयोध्या में बन रहे भव्य रेलवे स्टेशन और एरपोर्ट का उधाटन करेंगे फूलों के इन लड़ियों को ही देख लीजे पूरे परिसर को इन ही रंग बिरंगी लड़ियों से दुलहन की तरह सजाया जाएगा तैयारियों और सौंदरिकरन करने के लिए कई कारिकरों को बुलवाया गया है साथी साथ ताजे फूलों का प्रयोग भी किया जा रहा है यहां आप जिधर भी नज़र दोड़ाएंगे आपको रंग बिरंगे फूल ही दिखेंगे इससे आपको अंदाजा तो हो ही जाएगा कि काईगरम की भविता कितनी होगी मार्नियन नजंद्र मोदीजी तीस तारिक को यहां एयरपोर्ट का उदगाटन के लिए आ रहे हैं उसके तेजारी में सारे कारिकरों लोग फूल का काम कर रहे हैं लड़ी, तोरन, इंगलिस फूल का यह काम हो रहा है आयार चल रहे हैं यह उन्तिस की रात को कंपलीट होगा, तीस में उदगाटन को कंपलीट करके देना यह रपोर्ट का उदगाटन हम बोदीजी करेंगे तीस तारिक को उसके लिए हमने कई तरह के फूल बगरा लेजानों में सेजावाट करेंगे आपको बता दें कि आयोध्या में राम मंदर के उदगाटन से पहले रेलवे स्टेशन को भी नए सिरे से बनाया जा रहा है यहाँ एरपोर्ट जैसी सुविधाएं होंगी स्टेशन का फ्रंट पारंपर एक मंदर वासुकला से प्रेरित है इसके साथ ही पीएम मोदी 22 जन्वरी दोहजार जोबिस को होने वाले राम मंदर के भव्य उदगाटन के लिए आयोध्या में की गई तयारियों का भी निरिक्षिन करेंगे तीस तारिक को भी आयोध्या में भव्य आयोजन किया जाएगा इस दिन पीएम का रोडशो भी होगा पीएम मोदी ट्रेन को यहां पर हरी जंडी दिखाएंगे इसके बाद पीएम मोदी एरपोर्ट के पडूस वाले घ्राउंड में जन्सभा को संबोधित करेंगे वो एरपोर्ट से रेलबे स्टेशन तक का सफर तै करेंगे तो यह रोडशो की रूप में होगा तीस तारिक को पीएम मोदी के स्वागत के लिए कई खास इंतिजाम किये जा रही है